Hello guys, my name is Krish Naik and welcome to my YouTube channel. So guys, हम लोग मशीन लर्निंग का प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे और आज के वीडियो में हम देखने वाले एक अमेजिंग एल्गोरिथम जिसे हम लोग बोलते हैं Decision Tree. अब Decision Tree algorithm जो है गाइज वो जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे जो हम एल्गोरिथम्स देखने वाले हैं उसको हम लोग बोलेंगे एंसेंबल टेक्निक्स, जहाँ पे स्पेसिफिकली हम लोग रैंडम फॉरेस्ट और एक्सजी बूस्ट देखेंगे। वो सारे एल्गोरिथम्स बेसिकली यूज़ करते हैं decision trees, multiple decision trees. तो आज के वीडियो में हम लोग कंप्लीटली देखेंगे Decision Tree का थियोरेटिकल अंडरस्टैंडिंग और आगे वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे उसको प्रैक्टिकली कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो चलिए मैं बिना टाइम वेस्ट किए स्क्रीन शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेक श्योर करिएगा चैनल को Subscribe करिएगा गाइस, शेयर करिएगा अपने दोस्त लोगों से, क्योंकि ये सारे वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और यही सब इंटरव्यू क्वेश्चंस में पूछा जाता है। और जिस तरीके से मैं समझा रहा हूँ आजकल हिंदी में, प्रॉबेबली ये बहुत लोगों को बेनिफिशियल होगा। तो फोकस करते हैं कम्युनिटी बिल्डिंग पे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझाते हैं और पढ़ाते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Decision Tree, और Decision Tree यूजुअली classification और रिग्रेशन प्रॉब्लम के लिए दोनों के लिए यूज़ हो सकता है। मैं इस वीडियो में क्लासिफिकेशन के हिसाब से समझाऊंगा आपको, आने वाले वीडियो में हम लोग रिग्रेशन भी करेंगे। तो Decision Tree classifier के बारे में बात करूं, दो टेक्निक है यूजुअली, I D three technique एक होता है, एक है एक होता है कार्ट टेक्निक, ठीक है। अब देखिए दोनों टेक्निक में ऑलमोस्ट सब कुछ सेम ही है। एंट्रोपी हम लोग यूज़ करते हैं या गिनी इंडेक्स यूज़ करते हैं या Information Gain यूज़ करते हैं, जिसे मैं अभी समझाऊंगा अगर आपको जानते नहीं है उस चीज़ के बारे में। बट कार्ट के बारे में मैं अगर स्पेसिफिकली तो बोलूँ तो जो Decision Tree बनता है उसमें से बाइनरी बाइनरी ग्रुप्स होते हैं, मतलब एक Decision Tree जो होता है वो बाइनरी तरीके से स्प्लिट होते जाता है। वही डिफरेंस है कार्ट और I D three में, और इसके अंदर का प्रोसेस हम लोग आगे जानेंगे कैसे होता है, ठीक है। अब मैं बात करूं आज के वीडियो में हम लोग क्या क्या फोकस करेंगे। हम लोग फोकस करेंगे एंट्रोपी और गिनी इंडेक्स को समझने के लिए, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक समझने के लिए जिसको हम लोग बोलते हैं प्योरिटी स्प्लिट, ठीक है। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट समझना है हम लोगों को, उसको हम लोग बोलेंगे Information Gain. ये बेसिकली हमको हेल्प करेगा कि कौन से फीचर के साथ हम लोगों को Decision Tree स्प्लिट करना है, ठीक है, Decision Tree स्प्लिट करना है। तो ये सारा चीज हम लोग कवर करेंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से समझते हैं। पहली बात तो मैं आपको ईजिली समझाना चाहता हूं कि Decision Tree करता क्या है और क्या होता है, ठीक है। अगर आप पाइथन पढ़े हो, आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किए हो गाइज, आप यूजुअली इफ एल्स कंडीशन लिखते ही हैं। अगर मैं बोलूं, ठीक है, मैं अगर एक एज इनपुट वेरिएबल ले लिया, लेट्स से कि एक एज इनपुट वेरिएबल है और मैंने यहाँ असाइन कर दिया 14, ठीक है। अब लेट्स से मैंने एक कंडीशन लिख दिया, if age is less than और इक्वल टू 15, ठीक है, तो यहां पे मेरा कंडीशन होगा, यहां मैं प्रिंट कर दूंगा the person is in school, ठीक है। एक सिंपल इफ एल्स कंडीशन, देखिए the person is in school, तो ये मेरा फर्स्ट कंडीशन हो गया। उसके बाद मैं करूंगा एलिफ, एलिफ में एक कंडीशन डाल देता हूं, if age is greater than 15 and age is less than और इक्वल टू 18, ठीक है, 18 बोल सकता हूँ, नहीं तो 21 भी बोल सकता हूँ, 21 let's say. Then I can basically say that the person is in college. Let's say कि यहाँ पे मैं कॉलेज लिख देता हूँ, ठीक है, ये एक और कंडीशन हो गया। चलिए एक और कंडीशन में उसके बाद लिख देता हूँ else I can definitely say the person has passed college, ठीक है, तो यहाँ पे yes passed college, let's say मैंने ये सारे कंडीशन लिख दिया। अब यहाँ आप देखिए क्या है, ये इफ एल्स कंडीशन है, है ना। आपका एक कंडीशन इधर है, जो ये आपका एक कंडीशन हो गया, उसके बाद आपका सेकंड कंडीशन ये है, आपका थर्ड कंडीशन ये है, ठीक है। तो अगर मैं इसको एक बाइनरी ट्री के स्ट्रक्चर के फॉर्मेट में बनाऊं या ट्री के स्ट्रक्चर के फॉर्मेट में बनाऊं, तो मेरा पहला नोड होगा लेस देन और इक्वल टू 15। अब लेस देन और इक्वल टू 15 को एक हो सकता है यस, एक हो सकता है नो, ठीक है। तो ये समझिए यस कंडीशन है, ये मेरा नो कंडीशन है। <clears throat> अब यहाँ पे क्या होगा, यस में मेरे को लीफ नोड मिल जाएगा, ठीक है, बंदा स्कूल में है, बंदा person is in the school, ठीक है। अगर नो में है तो क्या होगा, यहाँ पे अलग चेक लगेगा, कौन सा चेक, ग्रेटर देन 15। तो मैं यहाँ एक और चेक लगा देता हूँ, उससे पहले मैं ये सर्कल सब अच्छे से बनाता हूँ, ठीक है, तो बेटर लगेगा आपको। तो यहाँ पे अगर मेरा नो है, दैट बेसिकली मीन्स ये वाला कंडीशन एग्जीक्यूट हो रहा है, और ये वाला कंडीशन में क्या है, ये वाला कंडीशन में ये है कि if it is less than और equal to 15, if it is less than और equal to less than 15 and less than और इक्वल टू 21, तो यहाँ भी आपका दो कंडीशन बनेगा, यस और नो, ठीक है। तो ये वाला कंडीशन में अब हम लोग देख सकते हैं कि ये ट्रू है कि फॉल्स है। अगर ये फॉल्स है तो ये हमारा हो गया कॉलेज, ये हमारा हो गया पास्ट कॉलेज, ठीक है। तो यहां आपको दिख रहा है कि इतने सारे मैंने सिंपल इफ एल्स कंडीशन को इस तरीके से एक Decision Tree में सेलेक्ट बना दिया है। और वही चीज हम लोग करेंगे Dataset के साथ, और हम लोग ये देखेंगे कि हाँ Decision Tree हम लोग कैसे बनाते हैं अगर हमारे पास फीचर्स ऑफ Dataset आ जाता है तब, ठीक है। तो यही चीज करने वाले हैं हम लोग ये पूरे चीजों में। बट ये Decision Tree बनाने के लिए ना थोड़े इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, जैसे हो गया आपका एंट्रोपी, गिनी इंडेक्स, ये प्योरिटी स्प्लिट क्या होता है, इंप्योर स्प्लिट क्या होता है, ये Information Gain क्यों यूज करते हैं, ठीक है। यहां तो आपने देख लिया कि सिंपल मैंने इफ एल्स कंडीशन को Decision Tree में बना दिया, तो आप सोच रहे होंगे क्रिश ये तो बहुत ईजी है, बट अंडरस्टैंड करिएगा इस आपके पास Dataset होता है, Dataset में क्या होता है, आपके पास बहुत सारे फीचर्स होते हैं और उसमें बहुत सारे आउटपुट, एक आउटपुट फीचर होता है, लेट्स से बहुत सारे इंडिपेंडेंट फीचर्स होते हैं। आपके पास अलग अलग टाइप का Dataset होता है, क्लासिफिकेशन वाला Dataset भी होता है, रिग्रेशन वाला Dataset भी होता है। तो इस चीज को आप सॉल्व कैसे करिएगा वो हम लोग देखेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में, और हम लोग जानेंगे कि भाई ठीक है एंट्रोपी और गिनी इंडेक्स क्या है, Information Gain क्या है। At the end of the day हम लोग ऐसे ट्री बनाएंगे सो दैट हम लोगों को डिसीजन लेने के लिए बहुत ईजी हो। हम लोग डिसीजन लेने के लिए क्या करेंगे, हम लोग ऊपर से नीचे पूरा ट्रेवर्स करेंगे, ठीक है, लेस देन और इक्वल टू 15 हो गया, यहाँ ट्रैवर्स किया, यहाँ ट्रैवर्स किया, यहाँ ट्रैवर्स, यहाँ ट्रैवर्स किया, तो उसमें मेरे को एक स्पेसिफिक आउटपुट आता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। हम लोग देखने के बाद यहाँ पे मैं ये स्पेसिफिकली लिखने वाला हूँ कि मैं एक डेटा सेट लेता हूँ और डेटा सेट काफ़ी फेमस है, प्ले टेनिस डेटा सेट बोलते हैं हम लोग। मैं आपको वो स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं दूसरे ब्राउज़र से ले लेता हूँ पूरा का पूरा, तो उससे आपको आइडिया पूरा मिल जाएगा कि होता क्या है वो डेटा सेट, ठीक है। तो मैं गूगल से सर्च कर लिया हूँ और यहाँ पे मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो लेट्स से कि मेरे पास ये डेटा सेट है, ठीक है। अब आप आई होप ये डेटा सेट देख पा रहे हो, आप आई होप ये डेटा सेट समझ पा रहे हो, ठीक है। अब ये डेटा सेट में बहुत ही सिंपल है, ये मेरे डेटा सेट में ये इंडिपेंडेंट फीचर्स है, जैसे हो गया आउटलुक, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, विंड, है ना, ये सारे इंडिपेंडेंट फीचर्स है। और हमको प्रेडिक्ट करना है based on this independent feature क्या क्या जॉन, जॉन बोल के बोला हुआ है इसमें, ठीक है, वो खेलेगा कि नहीं tennis, whether the person is going to play tennis और नॉट, टेनिस खेलने वाला है कि नहीं, ठीक है। तो ये हम लोगों को सर्च करना है। अब ऐसे टाइप के सिनेरियो में हम लोग देखेंगे कि भाई हम लोग ये डेटा सेट को कैसे स्प्लिट कर सकते हैं, ठीक है, और हम लोग समझेंगे कि ठीक है इस तरीके से स्प्लिट करना है क्या, किस तरीके से स्प्लिट करना है, वो सारा चीज़ समझेंगे। प्लीज़ मेक श्योर करिएगा आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा हो पूरा एंड तक देखिए, क्योंकि ये सारे मटेरियल्स भी मैं गिटहब लिंक में डाल रहा हूँ, सो दैट आप लोग ये हमेशा रेफर कर पाए, ठीक है। तो चलिए पहली बात तो हम लोग एक फीचर ले लेते हैं, ये फीचर होगा आउटलुक, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ आउटलुक। हम लोग, मैं ये कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है, मैं अभी आउटलुक को फीचर लेके हम लोग ये स्प्लिट करेंगे, ये पूरा का पूरा आ, जो ये पूरा का पूरा डेटा सेट है, राइट, उसके हिसाब से हम लोग ये स्प्लिट करेंगे और हम लोग देखेंगे कि भाई कैसे आ रहा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब आउटलुक के हिसाब से पहली बात तो जब आउटलुक, अभी यहाँ पर हम लोग टोटल देखें कितने येस और नो है, तो अगर आप काउंट करेंगे कितने टोटल येस है, यहाँ पे अगर मैं काउंट करूँ one two three four five six seven eight nine, तो मेरे को पता है यहाँ पे 9 येस है और कितने नोज हैं, अगर मैं देखूँ तो ये मैं व्हाइट से कर 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे मेरा 5 नोज है, ठीक है। अब मैंने आउटलुक से स्प्लिट किया तो यहाँ पे देखिए यूनिक कैटेगरीज कितने हैं आउटलुक में, तो आपको दिखेगा एक सनी एक कैटेगरी है, ओवरकास्ट एक कैटेगरी है, रेन एक कैटेगरी है, ठीक है, सनी ओवरकास्ट रेन एक कैटेगरी है। तो मैं ये तीन कैटेगरी के हिसाब से इसको स्प्लिट करूंगा। तो यहां पर मेरा आ गया सनी, ठीक है, सनी, तो ये मेरा फर्स्ट कैटेगरी हो गया सनी, और ये मेरा सेकंड कैटेगरी हो गया, और ये कैटेगरी का नाम होगा क्या, ओवरकास्ट, ठीक है, और ये फाइनल मेरा एक और कैटेगरी हो गया, इसको हम लोग बोलेंगे रेन, ठीक है। तो मैंने यहाँ तीन कैटेगरी बना दी है, बहुत ही सिंपल ये प्रॉब्लम स्टेटमेंट में। अब सनी के हिसाब से कितने यस और कितने नो है आप वो काउंट करिएगा। अब देखिए सनी यहाँ पे कितना है, एक नो, दो नो, ठीक है, और सनी यहाँ पर तीन नो, ठीक है। कितने यस है, एक यस, और दो यस। तो यहाँ पे अगर मेरा देखूं दो यस और तीन नोज है, ठीक है। आप ऐसे ही काउंट करिए ओवरकास्ट के लिए। ओवरकास्ट के लिए आप देखिएगा सब यस है, एक ओवरकास्ट, दो ओवरकास्ट, यस, तीन और चार। तो यहाँ पे आपको फोर यस है, जीरो नोज है, ठीक है, नो नहीं है ओवरकास्ट के केस में, ठीक है। उसका मतलब क्या है, जब भी आउटलुक ओवरकास्ट है तो उस दिन वो पर्सन खेलने जाएगा टेनिस, ठीक है। जब भी ओवरकास्ट है तो वो पर्सन खेलने जाएगा। और फॉर लास्ट वाले फीचर में हम लोग देखेंगे रेन। रेन के केस में कितने यस और नो है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एक यस, दो यस, एक नो, तीन यस और टोटल तीन यस और दो नो। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं थ्री यस और दो नो, ठीक है। अब आप सोच रहे हैं क्रिश आपने आउटलुक ही क्यों सेलेक्ट किया, दूसरे फीचर्स क्यों नहीं सेलेक्ट किए जैसे टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी सब। मैं बताऊंगा गाइस उसके बारे में। अभी मैं आपको सिंपल सी चीज बता रहा हूं मैंने क्या किया फर्स्ट स्टेप में। मैंने एक फीचर लिया है, मैंने उसमें स्प्लिट किया है, ठीक है। और उसके बाद मेरे को ये मिला है टू यस और थ्री नोस, ये वाले सनी कैटेगरी के लिए। ओवरकास्ट के लिए four yes, zero no's, three yes and two no's. उसका मतलब कभी भी मेरा आउटलुक जब भी ओवरकास्ट है उसका मतलब मेरे को पता है कि वो पर्सन खेलने जाने वाला है टेनिस, ठीक है। तो इस टाइप के लीफ को हम लोग बोलते हैं लीफ नोड, ठीक है। और ये लीफ नोड नहीं है, यहां पर लीफ नोड है क्योंकि यहां पे आइदर आपके पास सब यस है या आपके पास, देखिए दो कंडीशन है, अगर आपके पास सब यस है तो आप डेफिनेटली बोल सकते हैं एक लीफ नोड है। यहां पे आप जीरो नोज देख रहे हैं और फोर यस देख रहे हैं। अगर आपका सिनेरियो ऐसा भी होता कि यहां पर मेरा फाइव नोज और जीरो यस होता तभी भी हम इसको क्या बोल सकते हैं, हम इसको बेसिकली बोल सकते हैं लीफ नोड, क्योंकि यहां पे आइदर आपको यस ही चाहिए या नो ही चाहिए। और मल्टी क्लासिफिकेशन में यस नो और तीसरा जो भी कैटेगरी है ना वही स्पेसिफिकली चाहिए, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ रहा हो। तो इसको हम लोग बोलते हैं लीफ नोड, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, हम लोग क्यों लीफ नोड बना रहे हैं। अब देखिए यहां तक अगर हम पहुंच गए, आगे हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये एक इंप्योर नोड है, ये लीफ नोड नहीं है, राइट, ये न्यू लीफ नोड नहीं है। इसको हम लोग लीफ नोड इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये ये बेसिकली प्योर स्प्लिट है, ठीक है, प्योर स्प्लिट है, क्योंकि आइदर हमारे पास यस है या नो है। ये इस केस में फोर यस है, जीरो नोज है, ठीक है, कंप्लीट। तो इसको हम लोग बोलेंगे प्योर स्प्लिट, ठीक है। उसके चलते हमको लीफ नोड आता है। ये इंप्योर स्प्लिट है क्योंकि यहां पे आपके पास टू यस और थ्री नोज है, तो इसको हम लोग बोलेंगे इंप्योर स्प्लिट। और जब भी आपके पास एक इंप्योर स्प्लिट होता है तो आप आगे क्या करेंगे, दूसरा कोई फीचर ले लेंगे, लेट्स से कि टेम्परेचर ले लेंगे यहाँ पे, और टेम्परेचर को लेके आप फिर से स्प्लिटिंग करेंगे, ठीक है, फिर से स्प्लिटिंग करेंगे। और जब तक आप स्प्लिट करेंगे जब तक आपको लीफ नोड नहीं मिलता। सिमिलरली रेन के केस में आप आगे कोई भी फीचर लेके स्प्लिट करेंगे। अब कौन सा फीचर लेना है वो उसके बारे में बताता हूं, बट अंडरस्टैंड करिए Decision Tree ऐसे वर्क होता है, आपको फीचर्स लेते जाना है, स्प्लिट करते जाना है, फाइनली जब तक आपको लीफ नोड नहीं मिलता है, ठीक है। अब यहां पे दो क्वेश्चन आता है, ठीक है। पहली बात तो मैंने आपको बताया प्योरिटी के बारे में।
अब हम लोग जब देखते हैं हम लोगों को पता चल जाता है, बट मैथमेटिकली कैसे चेक करें कोई भी स्प्लिट एक प्योर स्प्लिट है कि नहीं, ये पहला क्वेश्चन हुआ मेरा, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग दो टेक्निक यूज करेंगे, एक है हम लोग बोलते हैं एंट्रोपी और सेकंड वाला टेक्निक जो बोलते हैं हम लोग गिनी इंडेक्स, ठीक है। तो ये दोनों टेक्निक्स हम लोग देखेंगे, इसका मैथमेटिकल फॉर्मूला समझेंगे और उसके हिसाब से हम लोग बाद में इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और सेकंड टेक्निक जो हम लोग बोलते हैं इसको हम लोग बोलते हैं Information Gain, ठीक है। अब ये Information Gain में हम लोग, क्योंकि सेकंड क्वेश्चन हमारा कैसा है, आप पूछ रहे होंगे क्रिश हमने यही फीचर क्यों यूज किया, आउटलुक ही क्यों यूज किया, इस स्प्लिट में हम लोग टेम्परेचर ही क्यों यूज किए। तो मेरा यहां क्वेश्चन रहेगा how the features are selected, how the features are selected, ये आपको जानना बहुत जरूरी है और उसको टेक्निक को हम लोग यूज करेंगे Information Gain, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात तो हम लोग एंट्रोपी के बारे में जानते हैं, उसके बाद गिनी इंप्योरिटी के, सॉरी गिनी इंडेक्स के बारे में जानते हैं। तो फर्स्ट हमारा हो गया एंट्रोपी, ओके, और सेकंड टेक्निक जो हो गया हमारा गिनी इंडेक्स। गिनी इंडेक्स भी बोलते हैं, मैंने सुना हूँ गिनी इंप्योरिटी भी बोलते हैं, कुछ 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 कुछ, ठीक है। मैं फिर भी sklearn में आपको पूरा क्लियरली मिल जाएगा। अगर आप sklearn decision tree decision tree classifier search करेंगे तो आपको वहाँ पे क्लियरली दिख जाएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूँ प्रॉब्ली, नहीं तो मैं वेट करता हूँ क्योंकि आ, है ना, क्योंकि प्रैक्टिकल में आपको दिखाना बेटर होगा। तो मैं यहाँ गिनी इंडेक्स के बदले ना, लेट्स से कि अभी मैं देखा उसमें sklearn में ना यहाँ पे गिनी इंप्योरिटी लिखा हुआ है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गिनी इंप्योरिटी, ठीक है, गिनी इंप्योरिटी, और यहाँ भी मैंने अपडेट कर देना है गिनी इंप्योरिटी। अब हम दोनों बेसिकली क्या है, प्योरिटी चेक करता है ये, प्योरिटी, ठीक है, गिनी इंप्योरिटी। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन हो सकता है गाइस, ठीक है, बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन। और मैंने ये देखा हुआ है लोगों को पूछते हुए इंटरव्यूज में, मेरे इंटरव्यूज में खुद पूछा हुआ है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से समझते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये वर्क कैसा करता है और वर्क। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं हमेशा बताता हूँ कि नहीं, जब आप ये सारी चीज़ों में वर्क करते हैं ना, आपको मैथ्स पता रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए पहली बात तो हम लोग चलते हैं एंट्रोपी के फॉर्मूला में। एंट्रोपी का फॉर्मूला काफ़ी सिंपल है, मैं यहाँ लिख देता हूँ एच ऑफ एस। एंट्रोपी को हम लोग यूजुअली ऐसे ही डिफाइन करते हैं, बहुत सारे रिसर्च पेपर में ऐसे लिखा हुआ है। लेट्स से कि अभी मेरे पास एक बाइनरी क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम है, ठीक है, तो उसका फॉर्मूला को मैं एक्सपैंड करूंगा। तो मैं यहाँ एक फॉर्मूला लिख सकता हूँ minus P plus, P plus मतलब probability of being positive, right. देखिए जब भी बाइनरी क्लासिफिकेशन होता है तो यस और नो होता है, राइट, आउटपुट्स बहुत सारे में। तो मैं यस को पॉजिटिव मानूंगा, नो को नेगेटिव मानूंगा, ठीक है। अगर तीन कैटेगरीज हो सकता है तो probability of C one, probability of C two, probability of C three कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां भी मैं पी प्लस इसलिए रखा हूं क्योंकि मैंने मैं इसको यस समझ रहा हूं। तो log base to P plus minus minus P minus log base two P minus. तो ये मेरा फॉर्मूला हो गया सिंपल एंट्रोपी फॉर बाइनरी, ठीक है। फॉर मल्टी क्लासिफिकेशन आप probability of C one, probability of C two कर दीजिए, उसके बाद इस तरीके का फॉर्मूला कर दीजिए, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा हो। Gini Impurity का फॉर्मूला हम लोग बेसिकली लिख देते हैं यहाँ पे जी ऑफ आई, और इसको हम लोग सिंपल लिख देते हैं one by summation of I is equal to one to n probability square. मैं इसके बारे में डिस्कशन करता हूँ। पहली बात तो हम लोग ये फिक्स करेंगे एंट्रोपी क्या होता है, ठीक है। चलिए एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट लेते हैं यहाँ पे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो ये मेरा रहा फीचर वन, लेट्स से यहाँ पे मेरे पास सिक्स यस थ्री नोज है सपोज, ठीक है। और ये रहा मेरा सी वन, ठीक है, और ये रहा मेरा सी टू। दो कैटेगरीज एज यूजुअल जैसे हम लोगों ने पहले दिखाया था। अब ये दो कैटेगरीज में लेट्स से कि ये स्प्लिट हुआ, यहाँ पे हमारा आया three yes and three no's. उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि एंट्रोपी कैसे कैलकुलेट होता है, three yes and three no's, और यहाँ आपका आ गया three yes and zero no's, ठीक है। बहुत ही सिंपल स्प्लिट है। अब यहाँ पे आप देखेंगे ऑब्वियसली ये एक लीफ नोड दिख रहा है आपको, ठीक है। हम लोगों को देखने में तो पता चल ही रहा है कि ये लीफ नोड है, बट आप मैथमेटिकली कैसे कैलकुलेट करेंगे इसको, ठीक है। तो यही वाला हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो गाइज आपने ये स्प्लिट समझ गए हैं, तो यहाँ पे हमारा को मिल रहा है लीफ नोड, ठीक है। तो ये ऑब्वियसली आप देखेंगे कि लीफ नोड है, ठीक है, क्योंकि यहाँ मेरा three yes and zero no's है। लेट्स कंसिडर ये लीफ नोड है। अब मैं मैथमेटिकली प्रूव कराऊंगा वेदर ये लीफ नोड है कि नहीं। तो लेट्स से कि मैं इसका एंट्रोपी कैलकुलेट करता हूं, एंट्रोपी ऑफ सी टू, ठीक है, मैं इसका कैलकुलेट करता हूं। तो इसका फॉर्मूला क्या है, minus P plus, probability of plus. अब यहां पे मैं कैसे लिख सकता हूं, minus three probability of plus कितना है, मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ यस कितना है यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं सिंपली थ्री बाई थ्री लिख सकता हूँ, क्योंकि total three yes and zero no's है, थ्री प्लस जीरो थ्री है ना। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ थ्री, हम लोग प्रोबेबिलिटी ऑफ यस कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, हम लोग ऐसे ही लिखेंगे, right, probability of plus minus three by three, और आगे लिख दूंगा log base two probability of plus. देखिए यहाँ पर ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, right, clearly probability of plus. तो यहाँ भी मैं लिख दूंगा थ्री बाई थ्री, ठीक है। फिर से माइनस लिख देता हूं, यहाँ पे क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ माइनस। अब प्रोबेबिलिटी ऑफ माइनस क्या है, जीरो नोज है, राइट। तो यहाँ पे मैं स्पेसिफिकली लिख दूंगा zero by three log base two zero by three. तो आई होप आपको बहुत ही क्लियरली ये समझ में आ रहा हो। तो obviously zero by any number is zero, तो ये पूरा का पूरा कैंसिल हो गया, ये वन हो गया, ये one, log to the base two of one क्या है, ये minus one multiplied by log to the base two one, तो इसका वैल्यू हमको जीरो मिलेगा। अब जीरो क्या है, जब भी हमको कोई जीरो आता है तो ये हमारा हो गया प्योर स्प्लिट, ठीक है, प्योर स्प्लिट, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं अब एच ऑफ एस का, ठीक है, एच ऑफ एस का, लेट्स से कि अब मेरे मेरे को पता है कि एच ऑफ प्योर, ये प्योर स्प्लिट है कि नहीं, ये हमको पता चल गया जीरो आ रहा है क्योंकि ये प्योर स्प्लिट है, राइट, ये वाला कैटेगरी। लेट्स से कि हम लोग सी वन का भी ढूंढते हैं, तो एच ऑफ सी वन को हम लोग कैलकुलेट करते हैं, और यहाँ पे हम लोग फिर से फिर से वही equation, what is probability of plus in this case, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा three by six log base two three by six minus, ठीक है, Three by six log base to three by six, क्योंकि ये देखिए थ्री यस और थ्री नोज है, इसलिए मेरा फॉर्मूला इस तरीके से बन रहा है, राइट। तो अगर मैं इसको कैलकुलेट करूं, और आप कैलकुलेट भी कर लीजिएगा, तो इसका वैल्यू हमको वन आएगा। अब जब भी वैल्यू वन होता है इसका मतलब ये बहुत ही इंप्योर स्प्लिट है, और आपको आप इस तरीके से देख भी पा रहे हैं कि यहाँ पे आपका थ्री यस और थ्री नोज है, राइट। थ्री यस और थ्री नोज जब भी होता है तो आपको बेसिकली वन आता है, और इसको हम लोग बेसिक इंप्योर स्प्लिट बोलते हैं, क्योंकि ये इंप्योर है, क्योंकि यहाँ पे आपके पास थ्री यस और थ्री नोज है, ठीक है। तो ये आप मान के चलिए ये लीफ नोड है नहीं, आगे हमको और स्प्लिट करना पड़ता है, ठीक है। तो इसका मतलब हम लोग एंट्रोपी आप देखिए, जब भी आपको आप एंट्रोपी कैलकुलेट करने जाएंगे ना, आपका रेंज हमेशा जीरो टू वन के बीच में ही होता है। तो अगर मैं ग्राफिकली आपको बताऊं कि एंट्रोपी कैसे दिखता है, तो एंट्रोपी में कैसा दिखता है हमने यहां ड्रॉ कर लेंगे। लेट्स से कि ये मेरा एच ऑफ एस है, एच ऑफ एस है, और ये मेरा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस और प्रोबेबिलिटी ऑफ माइनस, क्योंकि देखिए अगर मेरा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस पॉइंट फाइव है तो मेरा प्रोबेबिलिटी ऑफ माइनस क्या होगा, one minus point five, right. तो ये भी पॉइंट फाइव है, तो इसका जो वैल्यूज है ये हमेशा रेंज करेगा zero to one, probability of plus और माइनस। तो कभी भी मेरा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस पॉइंट फाइव है, उसका मतलब क्या है, हमारा एच ऑफ एस, देखिए इस केस में प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस पॉइंट फाइव था ना, three by six, one by two, point five, हमेशा पॉइंट फाइव, तो हमेशा क्या होगा इस वाले केस में एच ऑफ एस हमारा हमेशा वन होगा। तो मैं यहां पे एक पॉइंट बना देता हूं, ठीक है। तो जब भी आपका ऐसा प्रोबेबिलिटी है जहां पे थ्री यस और थ्री नोज है, अब इस केस में क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ यस भी पॉइंट फाइव है, प्रोबेबिलिटी ऑफ नो भी पॉइंट फाइव है, तो इस केस में हमेशा आपका एच ऑफ एस वन होना चाहिए। अगर आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस जीरो है या वन है, तब आपको इस तरीके का ग्राफ आएगा, ठीक है। हमेशा एच ऑफ एस और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस और minus will be ranging between zero to one. अब इस केस में क्या है, इंप्योर स्प्लिट में केस में क्या है, आपको पता है प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस इसमें क्या है, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस हमेशा आप यहां देखिए वन आएगा, राइट, इस केस में वन आएगा, है ना, थ्री बाई थ्री वन, हमेशा वन, राइट। तो उस केस में क्या होगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस वन है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आपका एच ऑफ एस हमेशा जीरो आएगा, ठीक है। जब भी, भी जीरो आता है एच ऑफ एस तो उसका मतलब क्या होगा, ये पूरा प्योर स्प्लिट हो गया। तो आप यहां से दोनों ये चीज सेटिस्फाई कर रहा है। अगर आपका वन आता है उसका मतलब आपका स्प्लिट जो है वो कंप्लीटली इंप्योर स्प्लिट है। जब भी आपका वन आता है तो आप मान के चल लीजिए वो इंप्योर स्प्लिट है। कभी भी आपका आउटपुट जीरो आता है तो उसका मतलब वो क्या हो गया, प्योर स्प्लिट हो गया। तो ये वाला ग्राफ से हमको हमेशा समझ में आता है। तो इसको हम लोग एंट्रोपी ग्राफ बोलेंगे, राइट। एंट्रोपी का हमेशा ग्राफ एच ऑफ एस कहां से कहां तक वेराई करता है, ठीक है। तो यहां पे एक क्वेश्चन हम लोगों को डेफिनेटली मिल गया जो है एंट्रोपी के बारे में, प्योर स्प्लिट कैसे ढूंढते हैं। अब हम लोग ढूंढेंगे और हम लोग समझेंगे कि भाई ये वाला चीज क्या है। तो हम लोग एक चीज तो मिस कर दिया, गिनी इंप्योरिटी अभी तक डिस्कशन नहीं किया। तो इस केस में हम लोग गिनी इंप्योरिटी कैसे यूज कर सकते हैं, ये वाले ये वाले इसमें गिनी इंप्योरिटी कैसे यूज कर सकते हैं, तो वो हम लोग देख लेंगे अभी। तो अब सेकंड वाला केस हमारा हो गया गिनी इंप्योरिटी, जो हम लोगों को हेल्प करता है प्योरिटी चेक करने के लिए। गिनी इंप्योरिटी का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है गाइस, मैंने यहाँ लिखा था Gini impurity is equal to one minus summation of i is equal to one to n p square, ठीक है। अब याद रखिए वो स्प्लिट क्या था, ये पी स्क्वायर को हम लोग और एक्सपैंड करके ऐसे भी लिख सकते हैं, i is equal to one to n, और यहां पे हमारा होगा probability of plus whole square plus probability of minus whole square, क्योंकि समेशन जब मैं हटा दूं, लेट्स से मैं ये समेशन हटा दिया तो कैसे होगा, मैं फिर से लिख देता हूं यहाँ पे, आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा, one minus probability of plus whole square plus probability of minus whole square, और ये इक्वेशन और एक्सपैंड हो जाएगा अगर आपके पास और कैटेगरीज हो तो, ठीक है। तो हमेशा यही याद रखिए। तो अगर समझ लिया आपके पास कोई ऐसा स्प्लिट है जहां पे थ्री येस और थ्री नोज है, अब इसमें आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट स्प्लिट है, तो इस केस में आप इक्वेशन कैसे डालेंगे, यहां पे लिखेंगे what is probability of plus, probability of plus क्या है यहाँ पे, बहुत ही सिंपल है right, one by two whole square, ठीक है, थ्री बाई सिक्स है ना, ये थ्री बाई सिक्स ही है, और इस केस में भी प्रोबेबिलिटी ऑफ माइनस क्या है, one by two whole square. तो अगर आप यहां देखेंगे, यहां पे मैं लिख देता हूं one by four plus one by four, one by four plus one by four is nothing but one by two, तो यहां पे आपका आएगा one minus one by two which is nothing but point five. तो जब भी आपके पास एक कोई भी इंप्योर स्प्लिट होता है, बहुत ही इंप्योर स्प्लिट ऐसे टाइप का फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज वाला, तो आपका मैक्सिमम वैल्यू पॉइंट फाइव होगा। तो अगर आपके पास समझ लीजिए एक और स्प्लिट है जहां पे three yes and zero no's है, तो अब इस केस में आपका इक्वेशन कैसे होगा, आप देख लीजिए यहाँ पे सिंपल सिंपल डाल के देख लीजिए ये इक्वेशन में। तो one minus what is probability of plus whole square, तो ये रहेगा आपका three by three by three which is nothing but one square, right, plus zero, तो ये आपका होगा one minus one which is nothing but zero. तो इस केस में आपका वैल्यू, मिनिमम वैल्यू जो हम लोग बोलते हैं गिनी इंप्योरिटी का जीरो है और मैक्सिमम वैल्यू पॉइंट फाइव है। तो उसका मतलब जब भी आपका प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव होता है तो आपका मैक्सिमम वैल्यू पॉइंट फाइव, यहां पे जब भी प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव होता है तो आपका मैक्सिमम वैल्यू पॉइंट फाइव होता है, नहीं तो जीरो होता है। तो अगर मैं गिनी इंप्योरिटी के बारे में डिस्कस करूं तो आपका ग्राफ कुछ ऐसे बनता है। तो ये मेरा हो गया गिनी इंप्योरिटी वाला ग्राफ। तो आई होप आप लोगों को ये बेसिक डिफरेंस पता चल रहा हो एंट्रोपी और गिनी इंप्योरिटी का। अब इनके केस में जब भी मैं फॉर्मूला अप्लाई करूं, गिनी इंप्योरिटी जो भी हमको आउटपुट देता है फॉर ए इंप्योर स्प्लिट हमेशा पॉइंट फाइव होता है, मैक्सिमम पॉइंट फाइव तक जाता है और मिनिमम वैल्यू जीरो होता है। इस केस में क्या था आपका जीरो टू वन के बीच में था, इसीलिए मैं ये ग्राफ बनाया हूं। और यही है बेसिक डिफरेंस गिनी इंप्योरिटी और एंट्रोपी का। कोई भी ये क्वेश्चन पूछ सकता है इंटरव्यू में, आपको सीधा बोलना है Gini impurity ranges between zero to point five whereas entropy ranges between zero to one.
ठीक है। बट अब क्वेश्चन आएगा कि आपको गिनी इंप्योरिटी यूज करना चाहिए या एंट्रोपी। देखिए गाइस, यूज तो आप दोनों भी कर सकते हैं, बट अगर आपका डेटा सेट ह्यूज है तो आप, मैं सजेस्ट करूंगा आप गिनी इंप्योरिटी यूज करिए, नहीं तो एंट्रोपी यूज करिए। क्यों? क्योंकि फॉर्मूला देखिए, एंट्रोपी के केस में लॉग यूज होता है और इसमें सिंपल मैथ्स यूज होता है। तो अगर मैं लॉग का बात करूं वो ज्यादा टाइम लेगा एग्जीक्यूशन के लिए when compare to simple maths in Gini impurity, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया हो। तो ये हम दोनों ने कंप्लीट कर दिया है basically purity split with respect to entropy and impurity, right. अब जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो स्पेसिफिकली होगा इंफॉर्मेशन गेन के बारे में। अब इंफॉर्मेशन गेन यहां पे हम लोग ये देख लिए कि कैसे एक नोड को डिटरमाइन करें एक प्योर स्प्लिट है या इंप्योर स्प्लिट है। आपने यहां देख चुके हैं दोनों टेक्निक से, गिनी एंट्रोपी और गिनी इंप्योरिटी से। अब हम लोग ये करेंगे, क्रिश, जैसे एक क्वेश्चन आ सकता है आपके पास, क्रिश अगर मेरे पास फीचर F1 है, F2 है, F3 है, मैं कैसे पता लगाऊं कि मेरा एंटायर स्प्लिट कैसा होना चाहिए? क्या मेरे को F2 से स्टार्ट करना चाहिए, उसके बाद F1 से जाना चाहिए, उसके बाद F3 से जाना चाहिए, या पहली बात तो मैं F1 से स्टार्ट करूं या F2 से जाऊं या दूसरा स्प्लिट मैं F3 से करूं, कैसे मैं ये पता लगाऊं? आपने तो बोल दिया कि प्योर स्प्लिट कैसे देखना है कैसे नहीं देखना है, वो मैंने आपको क्लियरली बता दिया, बट इसके बारे में हम लोग क्या कर सकते हैं? तो उसके लिए हम लोग को देखना पड़ेगा इंफॉर्मेशन गेन। अब इंफॉर्मेशन गेन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इंफॉर्मेशन गेन के बारे में, और हम लोग कोशिश करेंगे इसको बहुत ही ईजिली और बहुत ही प्यार से ये समझने के लिए, ठीक है। और इंफॉर्मेशन गेन काफ़ी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगेन इंटरव्यू क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इंफॉर्मेशन गेन का फॉर्मूला। तो ये रहा मेरा information gain. I know guys ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो रहा है, बट मैं चाहूंगा आप ये सारे टॉपिक्स एक ही वीडियो में पढ़िए, वो काफी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब इंफॉर्मेशन गेन का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, मैं यहां लिख सकता हूं S कॉमा एफ वन, ठीक है। लेट्स से फीचर वन ऐसा कुछ बोल रहा हूं, जैसे अगर मेरे पास बहुत सारे फीचर्स है F one, F two, F three, right. कौन से फीचर से स्टार्ट करूं, मैं हर एक फीचर का इंफॉर्मेशन गेन चेक करना पड़ेगा, तभी मैं डिसाइड कर पाऊंगा कि कौन से फीचर से हम लोग ये कर सकते हैं। लेट्स से कि अगर मैं एफ वन फीचर लेता हूं, यहाँ पे एफ वन फीचर है और मैं इसको स्प्लिट कर देता हूं। लेट्स से मैं, मेरे पास दो कैटेगरी है, सी वन सी टू, ठीक है। और मैं नेक्स्ट वाला स्प्लिट लेता हूं एफ टू, यहाँ पे मेरे पास कैटेगरी है C three and C four, ठीक है। अब इन दोनों में से कौन सा सबसे बेस्ट स्प्लिट है, मैं क्यों एफ वन से स्टार्ट करूं या क्यों एफ टू से स्टार्ट करूं, उसके लिए भी कुछ रीजन होना चाहिए, राइट। और हम लोग डायरेक्टली देखने से नहीं पता चलता है, तो इसका क्या करेंगे हम लोग, इंफॉर्मेशन गेन कैलकुलेट करेंगे दोनों का। लेट्स से कि एफ वन का जब मैं स्प्लिट करता हूं, यहाँ पे इनिशियली था मेरे पास nine yes and five no's, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हो गया जब मैं स्प्लिट किया सी वन से six yes and two no's, और उसके बाद यहाँ हो गया मेरा three yes and three no's, ठीक है। अब ऐसा है कभी भी मेरा स्प्लिट लेट्स से, तो इसके बाद मैं इंफॉर्मेशन गेन कैसे कैलकुलेट करूंगा। इंफॉर्मेशन गेन को S comma F one, F one इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि एफ वन हमारा रूट नोड है इस केस में, ठीक है।
अब ये वाला इसके लिए हम फॉर्मूला ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, is equal to H of S minus H of S तो आप जानते ही हैं, रूट नोड का एंट्रोपी, ठीक है, एंट्रोपी हम लोग ने अभी देखा था, राइट, एच ऑफ एस यहाँ पे हम लोग ने क्लियरली देखा था एच ऑफ एस का फॉर्मूला क्या है, ठीक है। तो H of S minus summation of V belong to values, मैं हर एक कंपोनेंट आपको समझाऊंगा तो आप कोई भी टेंशन मत लीजिए। एस ऑफ वी, आप ये फॉर्मूला देख लीजिए, आपको रिमेंबर भी नहीं करना है, बट एग्जैक्ट इंपॉर्टेंस दिखाना है हर चीज का। एच ऑफ एस वी, ठीक है। अब पहली बात तो इस ये स्प्लिट है मेरा, ठीक है, ये स्प्लिट है, तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कैलकुलेट करेंगे, एच ऑफ एस। तो यहां पे मैं लिख देता हूं H of S is equal to minus P plus, आपको आई होप फॉर्मूला पता हो, log two P plus minus P minus log base two P minus, ठीक है, ये फॉर्मूला था। अब पहली बात, चलिए एच ऑफ एस यहां हम लोग कैलकुलेट करते हैं entropy of the root node, ये वाला एंट्रोपी हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। एच ऑफ एस के केस में हम कभी भी हम बात करेंगे entropy of the root node. अब इस केस में अगर आपको कैलकुलेट करना है what is minus P plus, मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ प्लस क्या है, यहां पे मैं लिख सकता हूं नाइन बाई फोर्टीन, बहुत ही सिंपल है। तो यहां लिख देता हूं minus nine by fourteen log base two nine by fourteen. I hope बहुत ही क्लियर है आपको, ये वाले रूट नोड से आपको पता चल रहा है नाइन यस एंड फाइव नोज है। What is probability of P minus, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं five by fourteen log base two five by fourteen, ठीक है। अब इसका कैलकुलेशन अगर मैं दूं करूं तो आप करिएगा, बट मैं आपको आंसर दे देता हूं सो दैट हम ज्यादा टाइम वेस्ट ना करें कैलकुलेशन में। इसका आंसर होगा पॉइंट नाइन फोर। तो आप यहां देख लीजिए एक कंपोनेंट यहां पे कैलकुलेट हो गया। हमेशा इसको क्या बोलेंगे हम लोग, entropy of root node, entropy of root node, ठीक है। तो यहां मैंने कैलकुलेट कर दिया। तो ये क्या है, चलिए ये कैलकुलेट हो गया। अब इसके बारे में क्या है, ये कुछ नहीं है, ये entropy of category C one है और सी टू। अब ये दोनों भी फाइंड आउट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। तो चलिए हम लोग ये भी ढूंढते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से ढूंढ लेते हैं, ठीक है। तो पहली बात तो मैं यहाँ लिख दे, लिख देता हूं एच ऑफ सी वन, इसका मतलब हम लोग इसका एंट्रोपी देख रहे हैं सी वन। तो यहाँ पे है six yes and two no's, तो आप फिर से फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए ये वाला, तो ये होगा minus six by eight log base two six by eight, है ना, minus two by eight log base two two by eight, ठीक है। और अगर आप ये कैलकुलेट करेंगे तो आपको समवेयर पॉइंट एट वन आ जाएगा। ऐसे ही आप H of C two calculate करते हैं तो जो ये कैलकुलेट करते हैं, आप देखिए three yes and three no's है, इंप्योर स्प्लिट है ना, और यहाँ पे हम लोग एंट्रोपी कैलकुलेट कर रहे हैं। अब एंट्रोपी केस में क्या होता है ऐसा इंप्योर स्प्लिट में, जहाँ प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव है, ऑब्वियसली वन होगा ना। तो इसका हमको मिल गया, इसका हमको मिल गया, इसका हमको मिल गया। अब हम लोग इक्वेट करेंगे इसमें, है ना, ये पूरे इक्वेशन में। तो पहली बात तो मेरा अब लिख देता हूं gain of S comma F one is equal to what is H of S, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पॉइंट नाइन फोर माइनस माइनस, अब देखिए बहुत ही सिंपल है, summation of, summation of V belongs to value, V belongs to value मतलब S of V divided by S क्या होता है, S of V divided by S मतलब कि अगर मैं ये रूट नोड से नेक्स्ट वाले स्प्लिट में जाऊं तो कितना टोटल वैल्यू है, ठीक है। अब फर्स्ट केस में मेरे को एच ऑफ सी वन ढूंढना है, एच ऑफ सी वन, ठीक है। तो इस केस में अगर एस वी क्या है, एस वी मतलब कितना सैंपल्स यहां बाकी है। अब यहां पे आप देख सकते हैं कि एट सैंपल्स बाकी है, ठीक है, एट, और टोटल नंबर ऑफ सैंपल को एस से हम लोग डिनोट करते हैं। टोटल नंबर ऑफ सैंपल्स कितना था ऊपर, फोर्टीन, ठीक है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं एट बाई फोर्टीन माइनस, यहां पे मैं लिख देता हूं eight by fourteen multiplied by, multiplied by क्यों, क्योंकि ये है multiplied by H of S V, H of C one क्या है, पॉइंट एट वन, तो यहाँ पे यहां लिख दीजिए point eight one, point eight one plus, ठीक है, प्लस, और यहां पे आप लिख दीजिए नेक्स्ट वाले में क्या है, सी टू का क्या है, देखिए कितना है टोटल, सिक्स है, सिक्स डिवाइड बाय फोर्टीन, तो यहां पे मैं लिख दूंगा six divide by fourteen multiplied by one, क्योंकि इंप्योर स्प्लिट मेरा इतना ही है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ रहा हो, बहुत ईजीली है, बहुत ईजी कैलकुलेशन है, नहीं समझ में आ रहा हो ये चीज देखिए, ठीक है। तो एट बाई फोर्टीन हमेशा याद रखिए, ये एस ऑफ वी मतलब कितना सैंपल्स रिमेनिंग है आपके स्प्लिट में, यहां पे एक स्पेसिफिक कैटेगरी में। एस मतलब जो रूट नोड में टोटल सैंपल्स कितना था, nine plus nine plus five fourteen, ठीक है। तो ये अगर मैं कैलकुलेट करूं तो मेरे को यहां पे कुछ मिलता है पॉइंट जीरो फोर नाइन, ठीक है। तो ये रहा मेरा gain with S of F one. मैं पूरा एंड तक कर दिया, लेट्स से कि मेरा एस ऑफ एफ वन ये वाला मेरे को मिल गया। अब लेट्स से कि मेरे पास एक और स्प्लिट था एफ टू से, और यहाँ पे मेरा कैटेगरी सी थ्री सी फोर था, और लेट्स से कि मेरे कुछ येस और नो यहाँ भी आ गया, येस और नो यहाँ भी आ गया, और फाइनली मैंने कैलकुलेट किया एस ऑफ एफ टू और मेरे को मिला पॉइंट जीरो फाइव वन और point zero five two let's say. अब आपको क्वेश्चन है, क्या मैं एफ वन से स्प्लिट करूं या एफ टू से स्प्लिट करूं, ठीक है। तो आप यहां देख सकते हैं कि gain of F two is always greater than point zero four nine, तो it is better that we do a split with F two, ये कंक्लूजन होना चाहिए। तो इंफॉर्मेशन गेन आपको हेल्प कर रहा है कि कौन से फीचर से आपको प्रॉबेबली स्प्लिट करना चाहिए और कैसे स्प्लिट करना चाहिए, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये दो पॉइंट बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया हो, entropy, Gini impurity and information gain, और इस तीनों टेक्निक को लेके हम लोग बेसिकली स्प्लिट यूज करते हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोगों के आइडिया आया हो, आप समझ पाए हो जो भी मैं समझाया हूँ। मेरे को पता है थोड़ा लंबा बन गया वीडियो, बट मैं आपको चाहता था कि ये सारा चीज़ एक ही वीडियो में समझाऊँ, ठीक है। तो आई होप आप लोगों ये समझ में आया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये देखेंगे, अभी तो हम लोग ने कैटेगरीज देखा था ना, हमारा हमारे जो इंडिपेंडेंट फीचर्स थे कैटेगरीज थे, बट अब न्यूमेरिकल वैल्यूज जब होते हैं तो हम उसको स्प्लिट कैसे करते हैं, तो वो हम लोग आगे वाले वीडियो में देखेंगे। प्लीज मेक श्योर करिएगा आप चैनल को Subscribe करिएगा, बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करिएगा। काफी मेहनत लग रहा है ये सारा चीज़ पढ़ाने के लिए, आप देख सकते हैं। तो शेयर करिएगा सारे दोस्तों को, फ्री है कंटेंट, है ना। कम्युनिटी बिल्डिंग पे फोकस करिए और सबको दीजिए। This was it for my side, thank you and all, bye.